नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अशोक वर्मा। आप देख रहे हैं TV20 NEWS। कोरोना का संक्रमण दिन प्रतिदिन तेजी से अपने पांव फैला रहा है और मौतों का सिलसिला भी बढ़ता जा रहा है। ऐसे में आप कोविड 19 के नियमों का पालन करें और सुरक्षित रहें। अब शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला।
जिलाधिकारी राजेश कुमार ने कहा है कि सभी दुकानदार एवं ठेले वाले मास्क अवश्य पहने तथा सैनिटाइजर का प्रयोग बराबर करते रहें। उन्होंने कहा कि प्रत्येक घंटे पर अपने हाथों को साबुन से अवश्य धोएँ। उन्होंने कहा कि दुकान पर आने वाले ग्राहकों को दूर से ही सामान दें तथा दुकानों पर भीड़ न लगने दें। जिलाधिकारी ने कहा कि, कि सभी रिक्शे वाले एवं ऑटो चालक सीटों पर निर्धारित संख्या में ही यात्रियों को बैठाएँ तथा अनिवार्य रूप से मास्क लगाएँ। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण के लक्षण दिखने पर अपनी जाँच सरकारी अस्पतालों में कराएँ। उन्होंने भी कहा कि दवाएँ एवं जाँच मुफ्त में उपलब्ध है। जिलाधिकारी ने सभी जनपदवासियों से अपील किया है कि जब आवश्यक हो तभी घर से बाहर निकलें तथा मास्क अवश्य लगाएँ, बाहर की खुली चीज़ों को खाने से बचें। उन्होंने भी कहा कि कोरोना संक्रमण से बचने के लिए कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन का पालन करें तथा दो गज की दूरी और मास्क है जरूरी का अनुपालन हर हाल में सुनिश्चित करें। उन्होंने भी कहा कि स्वयं को सुरक्षित रखें तथा दूसरों को भी संक्रमण से बचने के लिए सतर्क एवं जागरूक करते रहें। उन्होंने कहा कि सभी लोग सजग एवं सतर्क रहकर ही कोरोना को हरा सकते हैं। जिलाधिकारी ने कहा कि किसी प्रकार की समस्या होने पर जीजीआईसी आजमगढ़ में स्थापित कोविड कंट्रोल रूम में toll free number one eight double zero double eight nine six seven three four पर संपर्क कर सकते हैं तथा गैर प्रांतों से आने वाले व्यक्तियों की सूचना भी दे सकता है। इसके साथ ही lifeline number zero five four six two three five six zero three nine, three five six zero four zero, three five six zero four one, three five six zero double four पर भी संपर्क कर सकता है। आजमगढ़ जनपद में एक बार फिर विश्व हिंदू परिषद आजमगढ़ का मानवीय चेहरा सामने आया है। आपको बता दें कि विश्व हिंदू परिषद आजमगढ़ द्वारा आजमगढ़ नगर के दस से ज़्यादा स्थानों को चिन्हित कर वहां निराश्रित पशुओं को तपती गर्मी गर्मी में पानी पीने के लिए जलपात्र लगाने का संकल्प लिया गया है, ताकि इस उमस भरी गर्मी में बेजुबानों को पानी मिल सके। इसी सोच के साथ इस अभियान का शुभारंभ नगर के आसिफगंज मोहल्ले पर जलपात्र लगाकर किया गया। इस अवसर पर नगर कार्याध्यक्ष अरविंद मोदनवाल, नगर उपाध्यक्ष चंदन सिंह, जिला सहमंत्री संतोष गुप्ता, नगर संयोजक हिमांशु राज, नगर सहमंत्री अधिवक्ता मनोज सिंह, नगर सहमंत्री सूरज निषाद, नगर धर्म प्रसार प्रमुख गौतम बर्नवाल, अंकु गुप्ता, अंबुज कुमार, विहिप के जिला मंत्री गौरव रघुवंशी इत्यादि कार्यकर्ता उपस्थित रहे। चुनाव बीतते ही चुनावी रंजिशें शुरू हो गई है, जिसको लेकर के जनपद भर में आए दिन घटनाएँ हो रही हैं, जबकि पुलिस प्रशासन लगातार कार्रवाई कर रहा है। इसके बाद भी घटनाएँ रुकने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि पुलिस की संख्या सीमित है और इसमें महामारी को रोकने के लिए भी जगह जगह चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें पुलिस को अपराधी तक पहुंचने में समय लग जा रहा है, जिसका फायदा अपराधी उठा रहे हैं। इसके बावजूद भी प्रशासन लगातार कार्रवाई कर रहा है। इस क्रम में आजमगढ़ जिले के सिवधारी थाना क्षेत्र के खैमूपुर में पड़ोसी द्वारा एक परिवार पर अचानक हमला बोल देने का आरोप लगा है। हमले में महिला को गंभीर चोटें आई हैं। जानकारी के अनुसार सिधारी थाना क्षेत्र के खेमऊपुर निवासी भामा ने आरोप लगाया कि उसके पड़ोसी ने मारपीट कर उसे घायल कर दिया। उसने आरोप लगाया कि वोट न देने के चलते हमारे ऊपर गाँव के कुछ लोगों द्वारा हमला बोल दिया गया है, जिससे हमें काफ़ी चोटें आई हैं। न्याय पाने के लिए अब पीड़ित एसपी दरबार पहुँचा है और एसपी से न्याय की गुहार लगाई है।
है आपका?
प्रकाश।
आपका क्या नाम है?
हमारा प्रकाश।
कहाँ के रहने वाले हैं?
मऊपुर
क्या मामला हुआ आपकी लड़की के साथ?
ये बच्ची वोट देने के लिए गई थी वो वोट नहीं दी इसीलिए वो लोग मारे हैं।
कौन लोग मारे हैं?
अमिता अमिता का बेटा भोजू
फिर
और शीला और उनकी उनका एक लड़की सपना
सपना और साधना।
साधना।
थाने में गए थे?
थाने में गए थे अब एफ आई आर लिखे लोग और फिर उसके बाद कोई कार्रवाई नहीं किए।
कितने दिन हुआ घर?
ये उन्नीस तारीख की बात यह है।
क्या चाहते हैं आप?
हम इंसाफ चाहिए। हमको इंसाफ चाहिए बस।
पूर्वांचल के बाहुबली मुख्तार अंसारी के ऊपर कानून का शिकंजा कसते जा रहा है। उत्तर प्रदेश में आते ही मुख्तार के ऊपर कानूनी की कार्रवाई शुरू हो गई है, जिसका परिणाम भी लोगों को जल्द देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि पूर्वांचल के बाहुबली मुख्तार की पेशी आज बाईस अप्रैल को आजमगढ़ के गैंगस्टर कोर्ट में वर्चुअली हुई। बता दें कि अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश rape and POCSO gangster act court ने आदेश जारी करते हुए बांदा जेल के अधीक्षक को पत्र भेजा था। मुख्तार को सुरक्षित कोर्ट में पेश करने वापस ले जाने की ज़िम्मेदारी बांदा पुलिस अधीक्षक को सौंपी गई थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन चल के चलते आजमगढ़ में मुख्तार की पेशी बारह के बाद वर्चुअली की गई है। कोर्ट नंबर दो में न्यायाधीश ने मुख्तार अंसारी की बात को सुना और अग्रिम चौबीस मई को डेट दिया है। इस पेशी में गैंग के सरगना मुख्तार समेत छह कुख्यात साथी रिमांड पर पेश होने के लिए ऑनलाइन की गई। गाजीपुर ज़िले के थाना मोहम्मदाबाद अंतर्गत यूसुफपुर गाँव निवासी मुख्तार अंसारी यूपी के बांदा जेल में बंद है। उसके एवं गैंग के खिलाफ आजमगढ़ के तरवा थाने की पुलिस ने वर्ष 2014 में हत्या समेत कई धाराओं में वर्ष 2020 में गैंगस्टर का केस दर्ज किया था। उसी मामले में वर्ष 2020 में 12 अक्टूबर को वारंट भी जारी हुआ था। उस समय मुख्तार पंजाब प्रांत के मोहाली जेल के जेल में निरुद्ध था। ऐसे में वह अलग अलग कारणों के कोर्ट में पेश नहीं हो सका था, लेकिन जब आजमगढ़ न्यायालय ने 22 अप्रैल को माफिया मुख्तार अंसारी की पेशी करने का आदेश दिया है, इसी केस में मुख्तार गैंग ने पाँच और सदस्य बुलंदशहर जेल से श्याम बाबू पासी, गाजीपुर जेल से राजन पासी, आजमगढ़ जेल से राजेंद्र पासी, उमेश सिंह व अभिषेक मिश्रा भी रिमांड पर पेश होने के आदेश दिए गए थे। मुख्तार के अधिवक्ता दारोगा सिंह ने कहा कि मुख्तार ने अदालत को बताया कि वह पूरा मुकदमा फर्जी है, केवल राजनीतिक कारण से यह मुकदमा लगाया गया है। क्या कुछ कहा दारोगा सिंह मुख्तार के वकील ने, सुनवाते आपको।
वर्चुअल पेशी की स्थिति यह थी कि प्रोसिक्यूशन तो उनको यहाँ लाना चाहता था, लेकिन हम लोगों ने कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए एक दरखास्त दिया था, जिसको माननीय न्यायालय द्वारा स्वीकृत किया गया और उनको जरिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग उनकी पेशी हुई और आज एक सौ सड़सठ पुलिस एक सौ सड़सठ का रिमांड बना, कस्टडी रिमांड आज बना है उनका और विवेचक महोदय भी न्यायालय में उपस्थित थे।
क्या रिमांड रिमांड पे आजमगढ़ लाया जाएगा उनको?
नहीं इधर से आपत्ति हुई। हाँ
नहीं नहीं, रिमांड पर नहीं लाया जाएगा, इसलिए क्योंकि आने की प्रक्रिया चल रही थी, लेकिन डिफेंस के वकील हम लोग थे और हम लोगों ने कहा कि नहीं, कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए, ऑनरेबल हाई कोर्ट के गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए, उनके स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए उनको लाया नहीं जाए, बल्कि उनके जरिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पेशी ही हो, जिसको माननीय न्यायालय ने स्वीकृत किया और जरिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कराने के लिए विवेचक महोदय को, जिला प्रशासन को, बादा जेल सुपरिटेंडेंट को, सब लोगों को उन्होंने आदेश दिया और आदेश ही नहीं दिया, इसी क्रम में उन्होंने पेशी भी कराया और एक सौ सड़सठ का रिमांड भी बना और अगली तिथि जो है चौबीस पाँच की नियत की गई।
लाने की प्रक्रिया चल रही थी।
तो रिमांड के दौरान जो पूछताछ होती है वो किस माध्यम से होगी?
वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग।
वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई।
इस दौरान मुख्तार अंसारी ने कुछ
हाँ बहुत कुछ कहा।
हाँ बिल्कुल
मांग किया है?
फर्जी मुकदमा लगाया गया है।
मांग किया। उन्होंने कहा कि यह हमारे खिलाफ फर्जी मुकदमा, उन्होंने यह कहा कि हमारे खिलाफ फर्जी मुकदमा लगाया गया है।
बता रहा हूँ मैं भाई क्यों परेशान है?
इसका जो मूल मुकदमा था 302 जो आईपीसी का कायम हुआ था, एक मजदूर की हत्या के, मैं मजदूर को क्यों मारूंगा? और यह कहा गया कि उस दिन मैं आगरा जेल से गाजीपुर जेल, गाजीपुर न्यायालय में पेश हुआ था और वहाँ कॉन्स्पिरेसी करके उस मजदूर की हत्या कराया था, जबकि मैं आगरा जेल से गाजीपुर न्यायालय में आया ही नहीं था। यह झूठा मुकदमा है, लिहाजा इसको इसी स्तर पर ख़त्म किया जाए।
2005 से मैं जेल में हूँ।
इस दौरान
तो क्या उन्होंने सरकार पे भी आरोप लगाया इसको लेकर?
हाँ।
हाँ, सरकार पर उन्होंने खुला आरोप लगाया कि यह बदले की भावना से कार्रवाई हो रही है। मैं सिटिंग एमएलए हूँ और पाँच साल से लगातार सिटिंग एमएलए हूँ और हमेशा बीजेपी की लोगों को हराया हूँ, इसलिए बीजेपी के लोग जो हैं
फ़ोन से परिवार से बात नहीं होने दी जाती है।
पाँच बार से पाँच बार
हाँ।
जी पाँच बार से लगातार और बीजेपी के लोगों से हरा, को हराया हूँ।
से।
इतना ही नहीं, जेल मैनुअल मंगा करके साहब से उन्होंने कहा कि देख लीजिए सारे कैदियों को यह व्यवस्था है कि हफ्ते में दो दिन तीन दिन वह अपने परिवार के लोगों से मोबाइल से बात करेंगे, टेलीफोन से बात करेंगे, लेकिन मेरे लिए वह भी पाबंदी है। मेरे लिए कहा जाता है कि नहीं आपसे बात नहीं होगा। और जो मैं मोबाइल नंबर दिया हूँ, मेरे बड़े भाई सांसद हैं माननीय अफजाल अंसारी साहब, जो पूर्वांचल के गांधी कहे जाते हैं और है भी, अभी भाजपा के मनोज सिन्हा साहब को डेढ़ लाख वोटों से के भारी मतों से उन्होंने पराजित भी किया। उनका भी मोबाइल नंबर दिया गया और पुलिस वाले लोगों ने कहा कि उनका मोबाइल बंद है और उनसे बातचीत बी क्लास की सुविधा उपलब्ध नहीं कराई गई, न ही हमको डॉक्टर की परामर्श से जो हार्ड बेड और कूलर, मच्छरदानी या अपने खर्चे से भोजन की व्यवस्था होनी चाहिए, वह जेल सुपरिटेंडेंट द्वारा नहीं हो रहा है, बल्कि मेरे साथ क्रूरता का व्यवहार किया जा रहा है।
पी क्लास पी क्लास भी नहीं दिया गया।
ऐसे में कोर्ट ने।
उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जनपद से एक बड़ी और चौंकाने वाली खबर सामने आई है, जहाँ चुनाव में नाइट ड्यूटी लगाने से खफा एक सिपाही अपने ही थाने के मुंशी के ऊपर राइफल तान दिया। इतना ही नहीं, सिपाही ने मुंशी को राइफल से पीट कर घायल भी कर दिया और गाली गलौज भी कर दिया। मामले में एसपी ने आरोपी सिपाही को निलंबित कर कोतवाली थाने में मुकदमा दर्ज कर आरोपी सिपाही को गिरफ्तार कर लिया है।
आपको बता दें कि महाराजगंज जिले की सदर कोतवाली थाने में तैनात सिपाही राजेश कुमार ने थाने के मुंशी उमेश कुमार पर नाइट ड्यूटी लगाने की बात को लेकर सिपाही ने राइफल तान दिया। इसके बाद राइफल से ही मारपीट कर मुंशी को घायल कर दिया। सिपाही और मुंशी के बीच में मारपीट के बाद अन्य पुलिसकर्मियों ने हस्तक्षेप कर मामले को शांत कराया। इस बात की जानकारी एसपी प्रदीप गुप्ता को जैसी हुई, उन्होंने तत्काल आरोपी सिपाही को निलंबित कर दिया और उसे था, उसी थाने में मुंशी उमेश की तहरीर पर आईपीसी की धारा में मुकदमा पंजीकृत कर आरोपी सिपाही को जेल भेज दिया गया है। घटना के संबंध में एसपी ने जानकारी दी है। क्या कुछ खास सुनवाते हैं आपको।
कोतवाली में दो सिपाहियों के द्वारा मारपीट का मामला है। क्या मामला है सर? किस तरह की कार्रवाई?
थाना कोतवाली में राजेश कुमार नाम के आरक्षी द्वारा एक थाने के मुंशी को धमकाने, मारपीट करने, राइफल से प्रहार करने आदि का मामला प्रकाश में आया है। तत्काल आरोपी सिपाही को निलंबित कर दिया गया है, उसके विरुद्ध अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है एवं उसको गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है।
आजमगढ़ जनपद में पुलिस अधीक्षक के निर्देशानुसार अपराध व अपराधियों पर कड़ी कार्रवाई की जा रही है ताकि जनपद में अमन चैन बना रहे। हाल ही में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर के पुलिस प्रशासन के जो चाक चौबंद लगे थे वो काफ़ी सराहनीय था और इसी का परिणाम था कि इस बार का त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव सकुशल संपन्न हुआ। कुछ अराजक तत्वों ने चुनाव में खलल डालने की कोशिश की तो पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेज दिया और कईयों पर कार्रवाई की। साथ ही आपको बता दें, जनपद में विभिन्न थानों की पुलिस ने अपनी अपनी कार्रवाई करते हुए आज भी कई अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है, जो आज हम TV20 NEWS पर दोपहर तक पुलिसिया कार्रवाई में क्या-क्या और किस-किस थाने से कितने लोग गिरफ्तार हुए हैं उसकी खबर हम आपको दिखा रहे हैं। आपको बता दें कि दोपहर तक की इस खबर में हम आपको ये बता रहे हैं कि थाना जहानागंज की पुलिस ने पुलिस पार्टी पर हमला कर रहे फरार फरार अभियुक्तों में से दो को गिरफ्तार किया है। तो ये थाना कोतवाली पुलिस ने भी अपनी कार्रवाई में एक वांछित अभियुक्त को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। साथ ही निजामाबाद पुलिस ने नाबालिग किशोरी से छेड़छाड़ करने वाले एक अभियुक्त को गिरफ्तार करने में बड़ी कामयाबी हासिल की है। बता दें कि थाना जहानागंज, कोतवाली और निजामाबाद पुलिस ने पुलिस अधीक्षक सुधीर कुमार सिंह के निर्देश पर इन्हें गिरफ्तार किया है।